हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार पिस्टे स्वागत हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आवला मुर्बिक की इंस्टेंट रेसिपी को देखने वाले हैं इसे हम आवला जेम भी बोल सकते हैं बहुत ही जल्दी बन करके त्यार हो जाएगा आप अगर और चीनी का मिजरमेंट सेम ही होगा आदे चमच काली मिर्च का पाउडर लिया है और ये थोड़ा सा हमने इलाइची का पाउडर लिया है ये दोनों ही ऑपिशनल है इससे इसका स्वाद अच्छा आएगा अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे ना डालें आवले को हम इस तरीके से कद्दू कस कर लेंगे और इस अच्छे से ग्रेट करके इसके बीच को हम निकाल देंगे ये देखी इसी तरीके से हमें इसे कद्दू कस करना है तो सभी आपले को हमने अच्छे से कद्दू कस कर लिया है तो चलिए बनाते हैं सबसे पहले हम एक पेन में चीन और अब इसे हम लो फ्लेम पर लगाता चलाते हुए पका लेंगे इसमें हमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है अब इसे हम कवर कर देंगे और दस मिनिट तक हम इसे पकने देंगे इसका फ्लेम हमें कम ही रखना है दस मिन बार आप देख सकते हैं आवले ने पानी छोड़ दिया है इसमें हमने पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है और इसे हमें लो फ्लेम पर ही पकाना है और बीच बीच में हम इसे चलाते हुए पकाते रहेंगे और अब फिर से हम इसे ढख करके 10 मिन तक पकने देंगे जब तक यह अच्छे से ड्राय नहीं हो जाएगा तब तक हम इसे बीच बीच में इस तरीके से चलाते हुए पकाते रहेंगे और फिर से हम इसे कवर कर देंगे पाइनली आप देख सकते हैं आवले का जेम अच्छे से ड्राय हो चुका है इसका सारा पानी जो है वो सूप चुका है तो जली इसकी कंसिस्टेंसे चेक कर लेते हैं यह बिल्कुल अच्छे से चिप-चिपा होना चाहिए हमें इसे इलाइची पाउडर डाल देंगे, काले मिच पाउडर डाल देंगे, और एक मिट तक हम इसे चलाते हुए पका लेंगे, देखिए आवला जेम रेडी है अब हम गेस का फ्लेम बन कर देंगे इसे आप आमले का इंस्टेंट मुरब्बा भी बोल सकते हैं या आप इसे आवले का जेम भी बोल सकते हैं और इसे धक करके हम थंडा होने के लिए छोड़ देंगे एक गंटे बाद आप देख सकते हैं आवले का जेम अच्छे से थंडा हो चुका है बहुत ही तेश्टी जेम बना है ये आप भी इसे एक बार घर पर जरू ट्राय करें इस जेम को हम बहुत ही लंबे टाइम तरक इस तोर करके रख सकते हैं बिल्कुल खराब नहीं हो गई ये बताई कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा थेंक्यू दोस्तों